आशिरवाद मैं कनिश्टा जी हाँ जो अभी कुछी दिन पहले हम सब के बीच आई है कनिश्टा जिसका प्यारा सा नाम घर का नाम रखा गया है कनर आप सभी को हम शुक्रिया कहेंगे कि आप सब यहाँ पर आएं और उसको यहाँ पर आशिरवाद देने के लिए इकठे हुए सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगी जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारे हिंदुस्तान में कोई भी काम शुरू करने से पहले भगवान का नाम लिया जाता है तो भगवान का नाम हम कुछ इस तरह से लेंगे वक्रतुन्ड महाकायर सूरे कोटी समक्रभा निर्विग्नम खुरुमाई देव सर्वतारेशु सर्वदा तो भगवान का नाम लेने के बाद मैं आप सभी को जरूर बताऊंगी जो भी हमारे घर अभी कुछी ठाइम पहले आई है चोटी सी बच्ची जैसा कि हम सभी जानते है कि हमारे हंगुस्तान में बच्चों को भगवान का रूप कहा जाता है और साती सात जब किसी के घर में चोटी सी प्यारी सी लड़की होती है तो उस लड़की को लक्ष्मी का रूप कहा जाता है और लक्ष्मी जिस भी धर में आए उस धर में खुश्याली ही खुश्याली चा जाती है लक्ष्मी का रूप कुछ ऐसा होता है कि हर किसी के जिसके भी पास लक्ष्मी आए या बच्ची के रूप में हो, या धन के रूप में हो, किसी भी रूप में हो, उसके चहरे में स्माइल को आई जाती है, जो हमारे पीछ आई है नन्ही सी बच्ची, नन्ही सी परी, जिसे लिटल एंजल भी कहा जाता है, सब के दिलों में चाने के लिए, सब के दिलों में याद और फामली विल गूँ तो इसी के साथ साथ हम आप सब के बीचे हमारा सबसे पहला परफॉमेंस लेकर आएंगे जो